हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं science 1 का लास्ट चैप्टर space mission. सो इतनी तेज़ी से टाइम बीत गया दोस्तों, हम लोगों ने अभी शुरू ही किया था साइंस पढ़ाना और आज हम लोग लास्ट चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं आपको science 1 का। तो फटाफट space mission चैप्टर शुरू करते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस बोले हैं कि स्पेस और स्काई में क्या डिफरेंस होता है। सो, हम लोग स्पेस जानते हैं, स्पेस में ग्रेविटी नहीं होती है, स्काई में ग्रेविटी होती है। स्काई अर्थ के अंदर ही है और स्पेस बाहर है। तो ये तो छुट-, छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं। तो space mission मतलब यहाँ पे बोला क्या है दोस्तों, असल में हर एक कंट्री का अपना अपना अलग-अलग मिशन होता है स्पेस को लेके। हर कंट्री चाहती है कि उनकी सैटेलाइट्स, उनके रॉकेट्स ज़्यादा जाएँ वहाँ पे, उनके स्पेस ज़्यादा जाए, स्पेसशिप्स, ताकि उनकी कंट्री का नाम हो। तो उसी के बारे में हम लोग उसके थोड़े से हिस्ट्री और थोड़ा सा रिकॉर्ड देखेंगे कि कौन सी कंट्री इसमें ज़्यादा कामयाब है अपने मिशन को कंप्लीट करने में, space mission को कंप्लीट करने में। फिर इसमें हम लोग इंडियन space mission के भी बारे में पढ़ेंगे। So let's start the chapter. Substantial development in technology, specially space technology in the latter half of the twentieth century resulted in the development of the spacecraft, making space voyage possible. Voyage मतलब सफ़र। तो स्पेस टेक्नोलॉजी को जैसे जैसे डेवलप किया गया वैसे वैसे ट्वेंटी सेंचुरी के लेटर हाफ में, मतलब आधे टाइम के बाद, तो उसके साथ साथ स्पेस क्राफ्ट में भी डेवलपमेंट आई, जिसके कारण स्पेस में ट्रैवल करना पॉसिबल हो गया। और उसके बाद से हज़ार से भी ज़्यादा आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स को ऑर्बिट्स में प्लेस किया जा चुका है अर्थ के। अर्थ के ऑर्बिट में क्यों प्लेस किया गया? ताकि वो अर्थ के आजू बाजू रिवॉल्व करें और उससे हम लोगों को अलग-अलग जगहों की जानकारी मिल सके। तो हज़ार से भी ज़्यादा आर्टिफिशियल सैटेलाइट, आर्टिफिशियल मतलब मैन मेड, एक होती है नेचुरल सैटेलाइट और एक होती है आर्टिफिशियल सैटेलाइट। आर्टिफिशियल मतलब मैन मेड और नेचुरल सैटेलाइट मतलब आपका मून बोल सकते हैं आप लोग, moon is a natural satellite. So let's study. Additionally space mission have been undertaken for close observation of various objects in our solar system. तो space mission को क्यों सब लोग करते हैं? क्योंकि इस मिशन को सब लोग इसीलिए कंप्लीट करते हैं क्योंकि वो सोलार सिस्टम में जितने भी ऑब्जेक्ट हैं उनको क्लोज नज़दीक से देखना चाहते हैं। जैसे सन, मून, इन सभी पर हम लोग जा तो नहीं सकते, बट उनकी फ़ोटोज़ उनको नज़दीक से हम लोग देख सकते हैं space mission से। We can classify the space mission in two categories. हम लोग इसको दो कैटेगरीज में क्लासीफाई कर सकते हैं। सबसे पहला, in one type of mission the objective is to put artificial satellite, uh, in orbits around the earth for research and various other useful applications. पहला ऑब्जेक्टिव क्या, आर्टिफिशियल को सैटेलाइट आर्टिफिशियल सैटेलाइट को अर्थ के ऑर्बिट में इसलिए रखना कि हम लोग ताकि रिसर्च कर सके और अलग अलग तरह की रिसर्च कर सके आर्टिफिशियल सैटेलाइट से। ये पहला ऑब्जेक्टिव है रिसर्च। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या? कि स्पेसक्राफ्ट को सेंड करके हम लोग क्लोज ऑब्जर्वेशन कर सके अपने सोलार सिस्टम को और सोलार सिस्टम के बाहर को। सोलार सिस्टम में हमारा सन, मून, वीनस, मर्क्यूरी ये सब आता है। तो इन सभी को हम लोग क्लोजली ऑब्जर्व कर सके, इन सभी को हम लोग समझ सके, रिसर्च कर सके। कुछ लोग इसके ऑब्जेक्टिव से अपना Space Mission करते हैं। तो इसी तरीके से दो क्लासीफाई किए गए हैं। सबसे पहला रिसर्च करना अर्थ के वेरियस यूज़फुल एप्लीकेशंस के लिए अलग अलग चीज़ों का रिसर्च करना और दूसरा अपने सोलार सिस्टम को ऑब्जर्व करना। तो रिसर्च और ऑब्जर्वेशन ये दो टाइप के मिशंस होते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि जो पहला बंदा स्पेसक्राफ्ट में गया था वो था यूरी गैगरिन, यूएसएसआर के थे। उन्होंने अर्थ में अर्थ को ऑर्बिटेट किया था 1961 में। ये और जो पहले बंदे थे जिन्होंने मून पे अपना स्टेप रखा था वो थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग यूएसए के। और इंडिया के राकेश शर्मा पहले इंसान थे 1984 में जिन्होंने रशियन एयरक्राफ्ट से ऑर्बिट किया था अर्थ को, मतलब कि अर्थ को रिवॉल्व किया था, अर्थ के आजू बाजू घूमे थे। कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स इंडिया के जो थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था स्पेस एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम में अपने मिशन से, जो ऑर्गेनाइज़ किया था नासा ने। नासा कौन? यूएसए के। अब दोस्तों सैटेलाइट्स भेजने के फ़ायदे क्या हैं? फ़ायदे ये हैं दोस्तों, क्योंकि सैटेलाइट्स की वजह से ही हमें सिग्नल मिलते हैं और हम लोग सेलफोन में नेटवर्क पा सकते हैं। मोबाइल टावर्स में भी सिग्नल्स कहाँ से आते हैं? सैटेलाइट से। टीवी सेट में जो सिग्नल्स आते हैं वो भी सैटेलाइट से आते हैं। तो इस तरीके से हम लोग सैटेलाइट से यूज़ कर सकते हैं इनको। और हम लोगों ने क्लाउड्स व्लाउड्स की फ़ोटो ली होंगी कंट्रीज़ में, न्यूज़पेपर में हम लोगों ने देखा होगा, तो वो सब फ़ोटोज़ कहाँ से ली जाती है? सबका एक जवाब है सैटेलाइट। अब नीड क्या है Space Mission की, भाई ज़रूरत क्या है इतना ताम झाम करने की? तो इसकी ये ज़रूरत है, the world has become a global village due to space mission. Today we can contact a person in any part of the world within a second. We can gather information about world wide event sitting in a home. मतलब कि वर्ल्ड जो है एक ग्लोबल विलेज बन चुका है Space Mission की वजह से। मतलब कि सारा दुनिया, सारा ग्लोब एक साथ आ गया है, नज़दीक आ गया है। हम लोग आज एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर में एक सेकंड में कांटेक्ट करते हैं। मैं यहाँ इंडिया में मुंबई में वीडियो बना रहा हूँ और मैं चाहूँ तो यहाँ से सीधा न्यूयॉर्क में बात कर सकता हूँ, एक सेकंड भी नहीं लगेंगे मुझे। मैं नंबर डायल करूँ तुरंत मेरी बात हो जाएगी। तो ये किसके वजह से पॉसिबल हुआ? ये पॉसिबल हुआ है सैटेलाइट्स की वजह से, Space Mission की वजह से, स्पेस प्रोग्राम की वजह से। तो ये सब नीड है, ये सब इम्पोर्टेंस है। और आज हम लोग जो भी कैलेमिटीज़ होने वाली रहती है, मतलब अर्थक्वेक आने वाला रहता है, सुनामी आने वाली रहती है, या फ्लड आने वाला रहता है, फेमाइन आने वाला रहता है, तो हम लोगों को पहले ही पता चल जाता है, जिसके कारण हम लोग प्रॉपर प्रिकॉशन ले सकते हैं। क्यों?
क्योंकि जो हमारे Space Mission है उससे। और हम लोग घर पे बैठे बैठे कोई भी इवेंट देख सकते हैं। मैं मुंबई में टीवी देख रहा हूँ, मैच चल रहा है लॉर्ड्स में, इंग्लैंड का मैच मैं मुंबई में देख पा रहा हूँ। क्यों? सैटेलाइट्स की वजह से, सिग्नल की वजह से। तो ये सब बेनिफिट्स हैं। वॉर के समय में हम लोग अपने एनिमी की चाल ढाल को देख सकते हैं सैटेलाइट्स की मदद से। जैसा यूएसए अक्सर ऐसा करता है, तो जब भी उन लोग बॉर्डर पे सीधा इमेज खींचते हैं कि क्या तैयारी चल रही है, इनके पास कौन-कौन से वॉर के लिए वेपन्स है, तो उन सब की जानकारी लोग रखते हैं। और हम लोग फॉसिल रिजर्व को और मिनरल्स को भी देख सकते हैं अर्थ के इन सभी सैटेलाइट से। अनलिमिटेड एप्लीकेशंस है, मतलब आज पता नहीं कितने सारे एप्लीकेशंस है इस स्पेस प्रोग्राम के, जिससे हम लोग सब कुछ हासिल कर सकते हैं, सब कुछ देख सकते हैं। आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स अभी होती क्या है? A natural satellites is an astronomical object orbiting the earth और एनी अदर प्लेनेट. Natural satellite जो भी होती है वो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट होती है जो अर्थ को ऑर्बिट करती है या फिर किसी और प्लेनेट को। और जो मून होता है वो एक ही नेचुरल सैटेलाइट है अर्थ का। Remember that moon is the only natural satellite of the earth. तो ये क्वेश्चन एमसीक्यू में आपको आ जाएगा, तो उसमें चार ऑप्शन देंगे आपको, सन, मून और फिर किसी एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट का नाम और एक वीनस, मर्क्यूरी किसी प्लेनेट का नाम। तो आपको मून लिखना है guys, remember this. Some other planet in solar system है more than one settle natural satellite. कुछ सोलार सिस्टम में ऐसे भी प्लैनेट्स हैं जिनके पास 25-25 मून है, कहीं कहीं पे तो 10-10 मून है। तो नेचुरल सैटेलाइट्स कई सारे प्लैनेट्स पे ज़्यादा है, तो वहाँ पे भी लाइफ सही नहीं रह सकती। बट जो अर्थ है वो एक प्रॉपर है दोस्तों, अर्थ सबसे प्रॉपर बना है। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि जिसने भी वर्ल्ड को बनाया है उन्होंने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए होंगे। सबसे पहले उन्होंने सन को बनाया तो फिर मर्क्यूरी बनाया होगा, फिर पाया होगा कि ये सन की गर्मी नहीं सह पा रहा है, फिर वीनस बनाया होगा, फिर उन्होंने पाया होगा कि ये सन की गर्मी नहीं सह पा रहा है, फिर उन्होंने अर्थ को बनाया तो वो थोड़ा नॉर्मल रहा होगा, फिर मार्स को उन्होंने बनाया तो पता चला सन वहाँ तक पहुँच ही नहीं रहा है, और फिर देखा उन्होंने तो कहीं पे ऑक्सीजन ही नहीं अवेलेबल था अर्थ के अलावा। तो इस तरीके से कई सारे एक्सपेरिमेंट से हो सकता है हमारा अर्थ सक्सेस हो गया हो। तो ये डिफरेंट डिफरेंट हाइपोथेटिकल थिंकिंग है सभी की, तो आप भी अपनी थिंकिंग शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो फर्स्ट नेचुरल आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो सोवियत यूनियन ने भेजी थी वो थी स्पुतनिक। रिमेंबर, ये आ चुका है बोर्ड एग्जाम में 2020 में। वहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन और आंसर के तौर पे पूछा गया था। तो पूछा था कौन सी पहली सैटेलाइट थी स्पेस में जो भेजी गई थी, तो वो थी स्पुतनिक। और आज ये थाउजेंड से भी ज़्यादा सैटेलाइट्स हो चुकी हैं अर्थ के ऑर्बिट वो रिवॉल्व कर रही हैं। और सैटेलाइट जो होती है वो सोलार एनर्जी पे वर्क करती हैं, इसके लिए उन पर फोटोवोल्टिक सेल्स अरेंज रहती हैं। इंस्ट्रूमेंट जो सैटेलाइट्स में इंस्टॉल किए जाते हैं उनके कारण हम सिग्नल्स को रिसीव करते हैं और ट्रांसमिट करते हैं।
सैटेलाइट के पास अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं depending on their functions. Function के हिसाब से उनके पास डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। तो ऐसी एक सैटेलाइट दिखाई गई है टेन पॉइंट वन में। तो आप लोग यहाँ टेन पॉइंट वन में देखें तो ये कौन सी सैटेलाइट है? ये कम्युनिकेशन वाली सैटेलाइट है, मतलब कि ये आपको कम्युनिकेशन में मदद करेगी एक जगह से दूसरी जगह दूसरी जगह पर कांटेक्ट करने में। So signal transmitted from the earth to the satellite and from the satellite to a mobile tower and mobile phones are shown. मतलब कि जो सिग्नल था वो ट्रांसमिट हुआ अर्थ से सैटेलाइट पर और फिर सैटेलाइट से मोबाइल टावर पे, जिसके कारण हम लोग एक दूसरे से चैटिंग कम्युनिकेशन कर पाते हैं। तो अब यहाँ पे कुछ सैटेलाइट और उनके फुल फॉर्म दिए गए हैं। रिमेंबर that, आपको फुल फॉर्म लिखना आ सकता है। चार दे देगा आपको किसी भी सैटेलाइट का नाम और आपको फुल फॉर्म लिखने बोल देगा। तो इनसैट मतलब Indian national satellite, G S A T मतलब geo synchronous satellite, I R N S S मतलब Indian regional navigational satellite system, I R S मतलब Indian remote sensing satellite, G S L V मतलब geo synchronous satellite launch vehicle, P S L V मतलब polar satellite launch vehicle. Launch vehicle L V जिसमें भी रहे आप समझ लीजिए कि वो लॉन्च व्हीकल ही है। अब कुछ सैटेलाइट्स के फंक्शन दिए गए हैं आपको, तो इन फंक्शंस को अगर आप लोग याद कर लोगे तो एग्जाम में लिखने में मदद मिलेगी, क्योंकि एग्जाम में एक बार क्वेश्चन आ चुका है कि name any two type of artificial satellite and explain its function. तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सैटेलाइट्स के फंक्शन लिखने थे आपको, कोई भी दो। तो चलिए पढ़ते हैं। तो पहली satellite weather satellite. Weather satellite का काम क्या होता है? वो प्रेडिक्शन करती है कि आज का वेदर कैसा रहेगा, और ऐसी सैटेलाइट का एग्जांपल है INSAT, G sat, G S L V. Now communication satellite, एक जगह से दूसरी जगह पर कम्युनिकेट करने के लिए इसका फंक्शन होता है, और इसका एग्जांपल है इनसैट, जी सैट, और इसका लॉन्चर कौन है? G S L V. G S L V की वजह से इन लोग लॉन्च हुए। फिर ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट, इसके कारण ही टेलीविज़न पे डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स आते हैं। ये भी इनसैट और जी सैट से चलते हैं और लॉन्चर है G S L V. Now navigational satellite. Navigational satellite मतलब किसी भी लोकेशन का, किसी भी जगह का लोकेशन जो भी होगा उसको फिक्स करना। जैसा हम लोग जा-, जानते हैं कि लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल दो लोकेशन होता है। जैसे इंदिरा पॉइंट की बात करें तो वो six degree forty five minute and parallel है साउथ में। तो ये हम लोग डिफरेंट डिफरेंट लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड से फिक्स करते हैं एक जगह को। तो ये कौन करता है? I R N S S. और ये लॉन्चर इसका कौन है? P S L V. Military satellite जो रहती है वो सिक्योरिटी की जानकारी कलेक्ट करती है, जैसे यू एस ए कई बार इसे यूज़ करते हैं। तो लोग दूसरे देशों में क्या प्लानिंग चल रही है, कौन से हथियार उनके पास हैं, तो ये जानकारी लेने के लिए मिलिट्री सैटेलाइट का यूज़ उन लोग करते हैं। अर्थ ऑब्जर्वेट ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट मतलब कि फॉरेस्ट की स्टडी करना, डेजर्ट की, ओशन की, पोलार आइस की, नेचुरल रिसोर्सेज की और नेचुरल कैलेमिटीज़ की प्रेडिक्शन। तो इसके लिए अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट यूज़ होती है और इसका एग्जांपल है I R S. इसको लॉन्च किया था polar satellite launch vehicle P S L V ने।
अब orbits of artificial satellite, artificial satellites का तो ऑर्बिट हम लोगों ने देखा ही नहीं। कब से हम लोग पढ़ते जा रहे हैं कि कुछ ना कुछ ऑर्बिट होता है, अर्थ को ऑर्बिट करने के लिए हम लोग सैटेलाइट को छोड़ देते हैं, बट ये ऑर्बिट्स होते क्या हैं वही हम लोग पढ़ते हैं। All artificial satellite do not revolve in similar orbits around the earth. मतलब ये अर्थ है तो अर्थ के आजू बाजू वो सिमिलर ऑर्बिट में नहीं रिवॉल्व करती हैं। Function of the satellite decides the height of the satellite orbit from the earth surface, the nature of the orbit and whether the orbit shall be parallel to equator or making some angle with it. To put the satellite in its proper orbit at a specific height above the earth surface, the satellite is taken to that height using a satellite launcher. मतलब कि जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट होती है उनको ऑर्बिट में फिट करने के लिए कई सारी चीज़ों को देखा जाता है। देखा जाता है कि जो ऑर्बिट है वो इक्वेटर के पैरेलल है या नहीं, और ऑर्बिट कैसा है, इलिप्टिकल है या सर्कुलर है। इलिप्टिकल मतलब ओवल है या फिर सर्कुलर है, पूरा गोला है। तो इन सभी चीज़ों को देखा जाता है, उसके बाद सैटेलाइट लॉन्चर से उसे ऑर्बिट में भेज दिया जाता है। और फिर सैटेलाइट को एक स्पेसिफिक वेलोसिटी देते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। टेंजेंशियल डायरेक्शन में हम लोग उसे वो वेलोसिटी देते हैं जिससे वो अर्थ पे जा सके, मतलब अर्थ से बाहर जा सके। और सैटेलाइट उसके बाद अर्थ को रिवॉल्व करना शुरू करती है और क्रिटिकल वेलोसिटी का जो फार्मूला होता है वो इस तरीके से होता है। तो क्रिटिकल वेलोसिटी का फार्मूला होता है M V square upon R. तो आर जो होता है वो orbit of the orbital radius of the satellite from the centre of the earth. तो यहाँ पे आप लोग देखें ये अर्थ है सेंटर का, और फिर उसके बाद ये ऑर्बिट, इसके बीच का जो डिस्टेंस है ये आर है, और ये पूरी हाइट है, और ये वी सी मतलब क्रिटिकल वेलोसिटी, मतलब कितनी वेलोसिटी शुरुआती दी जाए कि वो अर्थ को पार कर सके। सेंट्रीपिटल फोर्स जो रहता है वो ग्रेविटी ऑफ अर्थ के हिसाब से प्रोवाइड किया जाता है, और इसीलिए सेंट्रीपिटल फोर्स जो रहता है वो इक्वल रहता है ग्रेविटेशनल फोर्स अर्थ और सैटेलाइट के बीच में। मतलब इन सभी चीज़ों को ध्यान दिया जाता है, उसके बाद ही उसे लॉन्च किया जाता है। तो इन दोनों को जब हम लोग डिराइव करेंगे तो हम लोग को मिलेगा क्रिटिकल वेलोसिटी। क्रिटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है root G M upon R plus H, क्योंकि अर्थ का जो भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स, वो ये हो गया और ये सेंट्रीपिटल फोर्स हो गया। तो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है M V square upon R, तो M V square upon R होता है, बट यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट की थोड़ी बहुत हाइट भी है तो जिसके कारण प्लस एच। तो दोनों को जब हम लोगों ने डिराइव किया तो we square हम लोगों को मिल गया G M upon R plus H, root लिया तो इस तरीके से आ गया। तो इस तरीके से डिराइव करके हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। न्यूमेरिकल के लिए मैं सेपरेट लेक्चर रखूँगा। अब पढ़ते हैं high earth orbit. If the height of the satellite's orbit above the earth surface is greater than और इक्वल टू, मतलब कि अर्थ ऑर्बिट जो भी है उसका अर्थ से अगर डिस्टेंस 35,780 से इक्वल है या फिर उससे ज़्यादा है सैटेलाइट ऑर्बिट का हाइट अर्थ से, तो हम लोग उसे बोलेंगे हाई अर्थ ऑर्बिट। मतलब ये अर्थ का सेंटर हो गया, इससे डिस्टेंस जो भी है वो अगर इससे ज़्यादा है ऑर्बिट का तो हम लोग उसे बोलेंगे हाई अर्थ ऑर्बिट। जैसा ये अर्थ हो गया हम लोगों का और ये ऑर्बिट हो गया, तो ये अर्थ और ये ऑर्बिट, इसके बीच का डिस्टेंस अगर उससे ज़्यादा है, उसके इक्वल है, तो उसे हम लोग बोलेंगे high earth orbit. Now we know that the earth also takes almost twenty four hours for one revolution. हम लोग जानते हैं कि अर्थ को वन रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में ट्वेंटी फोर आवर्स लग जाते हैं। अगर सैटेलाइट रिवॉल्व करेगी पैरेलल टू द इक्वेटर में, तो उसका जो टाइम ऑफ रेवोल्यूशन होगा अर्थ के लिए वो, अ, सैटेलाइट के इक्वल रहेगा, मतलब जो सैटेलाइट रहेगी वो अर्थ के हिसाब से ही रिवॉल्व करेगी। जैसे पैसेंजर लोग one vehicle and other vehicle moving parallel to him with equal velocity appears to be stationary, that is what happens here. मतलब यहाँ पे क्या बोला है कि जिस तरीके से अर्थ और सैटेलाइट जब एक साथ रिवॉल्व होंगे, उसी तरीके से जब दो आदमी अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, जैसा ये एक व्हीकल हो गई, ये दूसरी व्हीकल हो गई, अगर ये दोनों पैरेलल जा रहे हैं और इक्वल स्पीड से जा रहे हैं तो ऐसा लगता है वो स्टेशनरी है, मतलब रुके हुए हैं एक जगह पे, तो बल्कि ऐसा, जबकि ऐसा नहीं होता है। तो इसी तरीके से होता है वहाँ पे भी, वहाँ पे भी जब दोनों साथ में रिवॉल्व करेंगे तो लगेगा कि एक जगह रुके हुए हैं। This satellite are therefore called geosynchronous satellites. In satellites को इसीलिए हम लोग बोलते हैं जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। अब मीडियम अर्थ ऑर्बिट मतलब क्या होता है कि अगर ऑर्बिट का डिस्टेंस अर्थ सरफेस से 2000 किलोमीटर से लेके three five, thirty five thousand seven hundred eighty kilometre के बीच में है तो उसे हम लोग बोलेंगे मीडियम अर्थ ऑर्बिट। और जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट और होती है वो इक्वेटर के ऊपर, मतलब इक्वेटर के ऊपर जो ऑर्बिट होता है उस पर रिवॉल्व करती हैं। और कुछ सैटेलाइट्स होती हैं जो सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करती हैं twenty thousand two hundred kilometre से। नाउ लो अर्थ ऑर्बिट क्या होता है? लो अर्थ ऑर्बिट मतलब कि अगर एक ऑर्बिट की डिस्टेंस जो है वो 180 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर के बीच में है तो उसे हम लोग बोलेंगे लो अर्थ ऑर्बिट। और इसको अपना एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करने के लिए मात्र 90 मिनट्स लगता है। 90 मिनट्स याद रखें आप लोग। और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो होता है और हुब्बल टेलीस्कोप जो होता है वो लो अर्थ ऑर्बिट में ही रिवॉल्व करता है, जैसा हम लोग 10.4 देख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे दूर जो है वो है हम लोगों का हाई अर्थ ऑर्बिट, जो थोड़ा सा नज़दीक है वो है मीडियम अर्थ ऑर्बिट, और जो एकदम नज़दीक है वो है लो अर्थ ऑर्बिट। तो जो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स थे उन्होंने एक छोटी सी सैटेलाइट बनाई थी, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे। तो इन्होंने एक सैटेलाइट बनाई थी और उसको स्पेस में भेजा था इसरो से, इसरो की मदद से 2016 में। और सैटेलाइट का नाम था स्वयं। उसका वेट जो था वो था वन के जी और उसने अर्थ की हाइट पे 515 किलोमीटर तक रिवॉल्व किया था, मतलब ये लो अर्थ ऑर्बिट में आएगा। और उसका मेन ऑब्जेक्टिव था पॉइंट टू पॉइंट मैसेज देना सर्विस की स्पेशल मेथड से कि किस तरीके से वह काम कर रहा है। ये न्यूमेरिकल है, ये मैं सेपरेट लेक्चर में आपको बताऊंगा। अब सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल किस तरीके से वर्क करता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ।
तो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो होते हैं, हम लोग जानते हैं कि उनको, उनका वर्क यही होता है कि वो सैटेलाइट को उनके स्पेसिफिक ऑर्बिट्स में पहुँचा सके और उन लोग स्पेसिफिक टाइप ऑफ फ्यूल भी यूज़ करते हैं। कौन सा फ्यूल होता है? वो लोग the gas produce due to combustion of the fuel expands due to its high temperature is expelled forcefully through the nozzles at rear side of the launch vehicle. As a reaction of this, a thrust acts on the vehicle which drives the vehicle high into the space. मतलब एक गैस प्रोड्यूस की जाती है फ्यूल को जला के, जिसके कारण उसका हाई टेम्परेचर के कारण एक्सपांड हो जाता है। वो हम लोगों ने ये पढ़ा है कि टेम्परेचर जब बढ़ता है तो कोई भी लिक्विड एक्सपांड होता है, और उसके बाद एक फोर्स निकलती है नीचे से, और जब वो फोर्स निकलती है तो उसके कारण लॉन्च व्हीकल एक बहुत ही तगड़ी स्पीड से ऊपर जाने लगता है। लॉन्च व्हीकल का जो स्ट्रक्चर होता है वो वेट के हिसाब से डिसाइड किया जाता है और सैटेलाइट ऑर्बिट के हिसाब से कि वो वहीं पे जाए। और जो फ्यूल होता है व्हीकल का वो डिपेंड होता है इसी फैक्टर पे। फ्यूल जो रहता है वो मेजर पोर्शन, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा जो पोर्शन है उसमें फ्यूल के लिए ही जगह रहेगी। जैसा आप लोग यहाँ पे देखें तो first stage using solid fuel, फिर second stage using liquid fuel, फिर third stage using solid fuel, फिर fourth use stage using liquid fuel. तो सॉलिड लिक्विड सॉलिड लिक्विड इसी तरीके से इसमें फ्यूल डाले जाते हैं और इंजन्स में भी फ्यूल रखा जाता है ताकि ये थ्रस्ट कर सके और थ्रस्ट करके फिर ऊपर जा सकें। तो उसके बाद आप लोग यहाँ पे प्रोसेस देखें किस तरीके से होता है। तो ये हम लोगों का स्पेस शटल है और ये जब ये लॉन्च हो जाता है तो उसके बाद जो हम लोगों का फ्यूल टैंक होता है वो सेपरेट हो जाता है और सेपरेट होने के बाद ये अलग चला जाता है और अलग जाने के बाद जो सैटेलाइट रहती है वो अपने ऑर्बिट में पहुँच जाती है। मतलब इस तरीके से उसको लॉन्च व्हीकल को डिज़ाइन किया जाता है और जो लॉन्च व्हीकल होती है उसको बार बार हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अब space mission away from the earth, एक बात याद रखें आप लोग, launching of vehicle is dependent upon Newton's third law of motion. ये पॉइंट को आप लोग याद रखें, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम लोग इसको समझते हैं किस तरीके से है। जो रॉकेट है वो भी एक टाइप है फायर क्रैकर का जो दिवाली में यूज़ होता है, और लॉन्चर का छोटा सा फॉर्म है। तो इसमें रॉकेट का फ्यूल क्या होता है, जो फ्यूल होता है वो रॉकेट जो होता है वो स्काई में जब जाता है तो मतलब नीचे से, जैसा हम लोगों का ये रॉकेट है तो नीचे से जब प्रेशर पड़ता है तो वो स्काई में जाता है। मतलब every action force has equal and opposite reaction, opposite reaction के कारण वो ऊपर जाता है। तो उसी तरीके से Newton third law of motion की भी मदद से रॉकेट्स को ऊपर भेजा जाता है। अब space mission पढ़ते हैं अवे फ्रॉम द अर्थ पे। तो हम लोगों ने जैसा देखा है आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स को यूज़ करते हैं हम लोग आ, हम अपनी लाइफ को कंफर्टेबल बनाने के लिए, ताकि हम लोग इन्फॉर्मेशंस ला सके अलग अलग ऑब्जेक्ट्स की और अपनी लाइफ को कंफर्टेबल बना सके। तो अलग अलग इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करते हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स, और ऐसे मिशन के लिए हम लोग स्पेस क्राफ्ट को भेजते हैं।
तो इसीलिए जो इनिशियल वेलोसिटी होती है, अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे escape velocity की। तो escape velocity को अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप लोग मेरा वीडियो देख सकते हैं ग्रेविटेशन वाला, उसमें मैंने डिटेल से डेरिवेशन के साथ बताया आपको। तो इनिशियल वेलोसिटी अर्थ की 11.18 किलोमीटर पर सेकंड रहनी चाहिए। अगर इतनी इनिशियल वेलोसिटी नहीं रहेगी रॉकेट की तो वो अर्थ को पार नहीं कर पाएगा और वो स्पेस में नहीं जा पाएगा। तो इतनी इनिशियल वेलोसिटी आप लोग ज़रूर रखें ताकि आपकी जो सैटेलाइट है वो ऊपर पहुँच सके। तो ये होती है हम लोगों की escape velocity, मतलब मिनी, मिनिमम इनिशियल वेलोसिटी इतनी चाहिए कि वो स्पेस में जा सके। अब बात करते हैं एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स की। तो हम लोगों से सबसे करीब जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट है वो है मून। मून सबसे नज़दीक है और वहाँ से लाइट ट्रैवल करने में मात्र एक सेकंड लेती है। ये क्वेश्चन आ चुका है बोर्ड में। सबसे क्लोजेस्ट एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट कौन सा है? तो उसमें बहुत सारे प्लैनेट्स के ऑप्शन थे, सन मून भी था। तो मून आप लोगों ने लिखा होगा तो आपका राइट आंसर है। तो मून और अर्थ के बीच के distance thirty three lakh eighty four thousand kilometre है। और जो शॉर्टेस्ट टाइम लगता है एक स्पेस क्राफ्ट को मून पे पहुंचने में वो है eight hours thirty six minutes. तो सोच सकते हैं कितनी तेज़ी से वो जाता है। अब मून मिशन हम लोग पढ़ते हैं। तो मून की, मून के प्रति किसका कैसा मिशन रहा है हर एक कंट्री का, वही हम लोग पढ़ेंगे। क्योंकि मून सबसे क्लोजेस्ट ऑब्जेक्ट होता है एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट हमसे, तो सबसे पहला मिशन यही था कि मून पे हम लोग जा सके। तो ये बहुत सारी कंट्रीज़ ने यूज़ किया, China, Japan, European countries, USA, India. Spacecraft जो था वो लूना सीरीज़ में वो सोवियत यूनियन ने काफ़ी काफ़ी मून मून तक पहुंच ही लिया था। और फिर लूना टू को जब लॉन्च किया गया तो वो पहली एयरक्राफ्ट बनी मून पे जाने के लिए। और after that till 1975 15 spacecraft have have made chemical analysis of the moon and also measured its gravity, density and radiation. 1975 के बाद जितनी भी सैटेलाइट्स वहाँ पे गई उन्होंने मून के ग्रेविटी, डेंसिटी, रेडिएशंस इन सभी के बारे में पढ़ा। और जो पिछले चार स्पेसक्राफ्ट मून पे लैंड हुए हैं उन्होंने सैंपल्स लेकर आया है स्टोन्स का, मतलब मून पे किस तरीके से स्टोन्स है उनका सैंपल्स लेके आए ताकि लेबोरेटरीज़ में उनका एनालिसिस किया जाए। और ये मिशंस जो थे वो अनमैन्ड थे, मतलब इसमें पूरी तरीके से मशीन्स का यूज़ किया गया था, इंसानों का यूज़ नहीं था। तो अमेरिका ने भी एग्जीक्यूट किया था मून मिशन को 1962 से 1972 के बीच में। और इस मून मिशन की स्पेसिफिकली स्पेशलिटी क्या थी कि ये मैंड थी, मतलब इसको स्पेस क्राफ्ट में कोई इंसान भी था जो गए थे, और वो कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे, जिन्होंने पहला कदम रखा मून पे। और फिर 2008 में इसरो ने चंद्रयान वन को लॉन्च किया, जो पहली बार मून पर पहुंचा और उसके ऑर्बिट में रिवॉल्व किया। उसने काफ़ी सालों तक वहाँ से यूज़फुल इन्फॉर्मेशंस भेजी। और मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कवरी यही थी मून मिशन की, जो डिस्कवरी की गई कि मून पे पानी भी है। मून पे पानी है, ये डिस्कवरी सबसे इम्पोर्टेंट थी और इंडिया पहली कंट्री थी जिसने ये डिस्कवर किया। अब मार्स मिशन मतलब मंगलयान, तो मून के बाद सबसे करीब हम लोगों के पास है मार्स। तो बहुत सारे नेशंस ने अपने स्पेसक्राफ्ट भेजे हैं मार्स पे। तो मार्स मिशन डिफ़िकल्ट होता है और ऑलमोस्ट मिशन जो होता है वो सब अनसक्सेसफुल होता है, मतलब सौ में से पचास मिशन आपके अनसक्सेसफुल हो जाएंगे। लेकिन इसरो जो था उन्होंने रिमार्केबल अचीवमेंट किया था इसमें और सभी को प्राउड करवाया था। उन्होंने जो मंगलयान भेजा था नवंबर 2013 में, वो आराम से मार्स पे पहुंच गया और, और ऑर्बिट किया मार्स के आजू बाजू 2014 तक, और उसने यूज़फुल इन्फॉर्मेशन लिया सरफेस मार्स का कैसा है, एटमॉस्फेयर कैसा है। तो इस तरीके से मार्स मिशन था इंडिया का, मंगलयान उन्होंने जो लॉन्च किया था। अब राकेश शर्मा जो थे वो पहले इंडियन थे जिन्होंने स्पेस में ट्रैवल किया और आठ दिन के लिए वो स्पेस में रुके थे। कल्पना चावला जो थी वो इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ती थी पंजाब में, 1988 में उन्होंने अपनी डिग्री हासिल की थी और वो स्पेस में 336 आवर्स के लिए थी और फर्स्ट फरवरी को जब वो लौट रही थी तो स्पेस क्राफ्ट एक्सप्लोड हो गया था और उनकी डेथ हो गई थी। सुनीता विलियम्स जो थी वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में ट्रैवल की थी 2006 में और उन्होंने 29 घंटे तक काम किया था outside the space station, space station से बाहर काम किया था और उन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया था 192 डेज़ रुकने का स्पेस में। फिर मिशन टू अदर प्लेनेट मतलब अलग अलग प्लैनेट्स पे इंडिया का मिशन किस तरीके से रहा है। बहुत सारे मिशंस ऐसे बनाए गए हैं जिससे हम लोगों ने दूसरे प्लैनेट्स की भी स्टडी की है मार्स को छोड़ के। इन्हीं मिशंस में से एक है, जैसे in in some of these mission the spacecraft orbited the planet, some landed on the planet and some just passed near the planets and observed them. इस मिशन में कुछ लोग प्लैनेट्स पर लैंड हुए, कुछ लोगों ने ऑर्बिट किया, कुछ लोग बस प्लैनेट से करीब गए ताकि उसको थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सके। और ये स्पेसक्राफ्ट जो थी वो ऑब्जर्व करने के लिए एस्ट्रॉयड और कॉमेट्स को ऑब्जर्व करने के लिए भेजी जाती थी और सक्सेसफुली वो डस्ट और स्टोन्स को वहाँ से कलेक्ट कर सकी और उनको अर्थ तक ला सकी। और हम लोग यूज़फुल इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं इन्हीं सभी मिशंस से और वेरियस कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं सोलर सिस्टम के। अब इंडिया इंडिया की जो स्पेस टेक्नोलॉजी है उसके बारे में पढ़ लेते हैं। इंडिया का भी रिमार्केबल प्रोसेस है साइंस में और टेक्नोलॉजी में लॉन्च व्हीकल की। तो various type of launch vehicle develop हुई है इंडिया में, जैसे 2500 किलो से ज़्यादा उनका वेट हो चुका है और इसमें पीएसएलवी और जीएसएलवी ये टू इंपॉर्टेंट लॉन्चर्स हैं। और साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल फील्ड्स मतलब कि इंडिया ने भी बहुत सारा काम किया है स्पेस फील्ड में, सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन दिया है उन्होंने इसमें। इनसैट और जी सैट जो थी इन्होंने वर्किंग अपना बहुत ही बढ़िया किया था टेलीकम्युनिकेशन, टेलीविज़न, ब्रॉडकास्टिंग इन सभी में। और टेलीविज़न, टेलीफोन, इंटरनेट सर्विस जो भी आज अवेलेबल है वो इन्हीं सैटेलाइट्स की वजह से अवेलेबल है। एड्यूसैट जो सैटेलाइट थी वो स्पेशली फील्ड ऑफ एजुकेशन के लिए यूज़ हुई थी। आईआरएस जो थी वो वर्क कर रही थी मॉनिटरिंग करने के लिए, मैनेजमेंट करने के लिए नेचुरल रिसोर्सेज की।
और exactly locate the position of any place of earth in terms of latitude and longitude I R N S S series has been established. I R N S S को किस लिए इस्टेब्लिश किया गया था? ताकि ये करेक्ट लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को बता सके अर्थ की। अब साइंटिस्ट की बात करते हैं विक्रम साराभाई की। ये father of Indian space programme माने जाते थे। ये लाइन याद रखें, पहली लाइन। पहली लाइन में आपका काम हो गया, पूरा पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो इन्होंने बहुत ही बढ़िया काम किया था इसमें। तो इन्होंने अहमदाबाद में इसका फाउंडेशन मतलब नींव खोजा था इसका, और 1962 में Indian National Committee for Space Research इनकी चेयरमैनशिप में पहला लॉन्च सेंटर बनाया गया थुम्बा में 1963 में। और जो आर्यभट्टा को स्पेस में भेजा गया वो इनके ही एफर्ट्स की वजह से गया था, वरना आर्यभट्टा वहाँ तक नहीं पहुँच पाता अगर इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन नहीं दिया होता। तो इसरो के डेवलपमेंट में इन्होंने बहुत ही बड़ा रोल प्ले किया है। अब स्पेस डेब्रिस एंड मैनेजमेंट, ये लास्ट टॉपिक है हम लोग का, पढ़ लेते हैं। तो स्पेस डेब्रिस और उसकी मैनेजमेंट किस तरीके से होती है, चलिए पढ़ते हैं। तो स्पेस डेब्रिस मतलब होता है जो स्पेस में कचरा भरा हुआ है, तो उसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। In addition to the artificial satellite, some other object are also revolving around the earth. It includes non functional satellite, part of the launchers detached during launching and debris generated due to collision of satellites with other satellites और any other object in the space. मतलब आप लोगों ने स्पेस में सैटेलाइट को भेज दिया, फिर वो सैटेलाइट तो वहीं पे रहने वाली, वापस तो आने वाली है नहीं, तो कभी ना कभी तो वो अपना फंक्शनिंग बंद करेगी, कभी कभी तो वो काम करना बंद ही करेगी, और एक बार काम करना बंद किया तो फिर वो किसी काम की नहीं रह जाएगी। और अगर वहाँ पे दूसरी सैटेलाइट आके उससे टकरा गई तो एक्सप्लोजन हो जाएगा। इन सभी के कारण बहुत ही गंदगी फैल जाती है स्पेस में, तो उन सभी को मैनेज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे सारी जो कॉलोजन्स हो के जो अदर ऑब्जेक्ट्स स्पेस में रह जाते हैं जिनकी ज़रूरत नहीं है, unwanted material in the space are called as space debris. According to one estimation made in 2016, एक अनुमान लगाया गया था 2016 में, और अनुमान के तहत बताया गया कि स्पेस में 2 करोड़ पीसेज हैं जिनका लेंथ 1 सेंटीमीटर से ज़्यादा है और वो अर्थ के आजू बाजू रिवॉल्व कर रहे हैं। ये कुछ नहीं है बल्कि एक डेब्रिस है, मतलब कचरे की तरह है, 1 सेंटीमीटर से ज़्यादा इनकी साइज़ है और 2 करोड़ पीसेज हैं। मतलब सोच सकते हैं आप लोग कितनी ज़्यादा, अ, डेब्रिस वहाँ पे है। तो इन सभी को मैनेज करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये हार्मफुल हो सकती हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स के लिए, क्योंकि अगर 2 करोड़ पीस में से 1000 पीस भी आर्टिफिशियल सैटेलाइट से टकराया तो वो कोलाइड हो सकता है और आर्टिफिशियल, अ, सैटेलाइट्स को डैमेज दे सकता है, और ये डे बाय डे बढ़ते ही चला जा रहा है। और soon it will be difficult to launch new spacecraft, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो न्यू स्पेस क्राफ्ट को लॉन्च करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्योंकि अर्थ के आजू बाजू लोग रिवॉल्व कर रहे हैं तो उसको रोक देंगे। तो इसीलिए बहुत ही ज़रूरी है कि हम लोग स्पेस डेब्रिस को मैनेज करें। Some studies and experiments are being done with with this in view. तो कुछ स्टडीज़ और एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं इसी के लिए, और ऐसा उम्मीद करते हैं हम लोग कि इस प्रॉब्लम को जल्दी सॉल्व कर सके और फ्यूचर में स्पेस क्राफ्ट को कोई डेंजर ना रहे।
तो हम लोगों ने आज science 1 ख़त्म कर दिया दोस्तों। ये था हम लोगों का last chapter. Now we will start other, start other subjects such as Hindi, social science and हम लोगों ने सैम्पल पेपर्स भी आपके लिए बना लिए हैं, जल्दी ही वो जून में आपको मिल जाएंगे। पीडीएफ डाउनलोड करके आप लोग बढ़िया से उसे सॉल्व करें, तैयारी करें। We have to bring more than 80% in 2021 board exam.